तो दोस्तों वैसे तो cooler fan लगभग सभी के घरों में होता है, ठीक है, लेकिन उनमें से कुछ लोग ही होते हैं जिनको ये पता होता है कि उसका जो कूलर का मोटर है वह kitne watt का है, कितने एम्पियर का है और एक घंटे, दस घंटे या दिन भर चलाने में कितना बिजली खपत कर लेता है। तो दोस्तों आज के video में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूँ कि आपका जो कूलर का मोटर है वह kitne watt ka hota hai और एक घंटे, दस घंटे या दिन भर चलाने में कितना बिजली खपत कर लेता है, कितने रुपये खर्च आता है, ठीक है, ये कंप्लीट आपको बताने वाला हूं। तो चलो दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों वैसे तो कूलर का मोटर अलग-अलग तरह का होता है और अलग-अलग तरह का मोटर अलग-अलग वाट का होता है, ठीक है। तो दोस्तों जो आम लोगों के घर में अधिकतर जो मिलता है, जो cooler fan पाया जाता है, रखा जाता है, तो अधिकतर यही मोटर होता है जो नॉर्मली सभी के घरों में होता है, ठीक है। तो दोस्तों ये मोटर kitne watt ka hai इसे आप अपने मोटर के ऊपर जो स्टिकर्स लगे होते हैं कंपनी का जो दिया जाता है उसमें देख सकते हैं। यहाँ पर 105 watt का यह मोटर है, ठीक है दोस्तों, ये मोटर है ना, यह 105 watt का। इसकी एम्पियर की बात करें तो यह 1.5 का एम्पियर का मोटर है, ठीक है। और यहाँ पर 4 एम एफ डी का कैपेसिटर इसमें लगता है। और इसकी आरपीएम की बात करें तो यहाँ पर 1275 इसका आरपीएम है, ठीक है दोस्तों। आपका मोटर kitne watt ka hai, अलग तरह का है, तो उसके ऊपर जो सील लगा हुआ स्टिकर लगा हुआ उसमें आप देखकर पता लगा सकते हैं। वैसे जो मोटर होता है वह 105 watt से लेकर 260 watt तक का मोटर आता है, ठीक है। तो दोस्तों हमें ये प-, ये पता चल चुका है कि ये जो मोटर 105 watt का है। अब हमें काउंट कैसे करना है, हमारा मोटर कितना बिजली खपत करता है कितने घंटे चलाने पर। तो जैसे कि 105 watt लिखा हुआ है तो कितने घंटे कितने मिनट में खपत करता है ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों किसी भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ में अगर वाट लिखा हुआ है तो उसका मतलब ये होता है कि वह एक घंटे में उतने वाट खपत कर लेता है, ठीक है। यानी कि 105 watt इसमें लिखा हुआ है तो वह एक घंटे में 105 watt खपत करेगा, ठीक है। और यदि आप इसको 10 घंटे लगातार चलाते हैं अपने कूलर को तो 10 गुना आप कर सकते हैं, 105 गुना यहाँ पर 10 कर सकते हैं, यहाँ पर 1050 watt निकल कर सामने आता है। यानी कि अगर आप अपने cooler fan को लगातार 10 घंटे चलाएंगे ना तो 1050 watt खपत बिजली खपत कर लेगा। यहाँ पर 1000 watt होने पर आपका एक यूनिट बढ़ जाता है, यानी कि आपका घर का मीटर में जो नंबर्स होते हैं मीटर का, उसमें एक नंबर बढ़ जाता है, यानी कि 1000 watt होने पर एक यूनिट, यूनिट बनता है। तो एक यूनिट का चार्ज आपके तरफ कितना है ये आपको पता होगा कि हो सकता है 4 5 6 ऐसा कुछ रहता है, लेकिन 4 से 5 रुपये एक यूनिट के हिसाब से लगता ही लगता है, ठीक है। तो आप 10 घंटे लगातार चलाएंगे तो आपका एक यूनिट खर्च होगा और 4 से 5 रुपये खर्च होगा। और यदि आप उससे ज़्यादा घंटे चलाते हैं तो आप प्रति घंटे 105 watt की हिसाब से गुणन करके इसका जो बजट है उसको निकाल सकते हैं। तो चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।